नमस्कार, मैं चेनाराम महला, असिस्टेंट प्रोफेसर राजनीति विज्ञान, राजकीय बांगड़ महाविद्यालय Didwana से। आज हम पाश्चात्य प्रतिनिधि राजनीति विचारकों के अंतर्गत मैकियावेली के बारे में चर्चा कर रहे हैं। मैकियावेली राजनीति का धर्म और नैतिकता से पृथक्करण। मैकियावेली इटली का महान राजनीतिक विचारक, जिसके बारे में ये कहा जाता है कि वो इटली का चाणक्य है और उन्हें अपने युग का शिशु व पुनर्जागरण का प्रतिनिधि भी कहा जाता है। तो उन्हें जो ये विशेष प्रकार की उपमाएं उन्हें दी गई है, उनका जो दृष्टिकोण है, जिसको यथार्थवादी दृष्टिकोण कहा जाता है, उसी में से एक विचार राजनीति का धर्म और नैतिकता से पृथक्करण, उसके बारे में आज हम चर्चा कर रहे हैं। मैकियावेली राजनीति का धर्म और नैतिकता से पृथक्करण। सर्वप्रथम हम देखते हैं मैकियावेली युग का शिशु या पुनर्जागरण का प्रतिनिधि। साधारणतया प्रत्येक दार्शनिक पर, तो जो भी दार्शनिक हुआ है किसी भी कालखंड में, प्रत्येक दार्शनिक पर उसके देश काल की परिस्थितियों का प्रभाव पड़ता ही है, परंतु मैकियावेली पर अपने समकालीन राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक और नैतिक वातावरण की छाप सबसे अधिक स्पष्ट रूप से अंकित है। तो साधारणतया देखें तो प्रत्येक दार्शनिक पर अपने देश काल की परिस्थितियों का प्रभाव पड़ता है, परंतु मैकियावेली पर जो राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक और नैतिक वातावरण जो उस समय विद्यमान था, उसका बहुत अधिक स्पष्ट रूप से प्रभाव हमें दिखता है। उन पर प्रोफेसर डनिंग जो विचारक हैं राजनीति विज्ञान के, उनका कथन सही बैठता है कि यह प्रतिभाशाली फ्लोरेंस वासी, फ्लोरेंस का रहने वाला था वो, तो यह प्रतिभाशाली फ्लोरेंस वासी वास्तविक अर्थों में अपने युग का शिशु था। तो मैकियावेली को अपने युग का शिशु भी कहा जाता है। और क्यों कहा जाता है? क्योंकि उन पर अपने देश काल की परिस्थितियों की छाप सबसे अधिक सुस्पष्ट रूप से, चाहे वो राजनीति की बात हो, आर्थिक बात हो, सामाजिक हो या नैतिक वातावरण की, सुस्पष्ट रूप से अंकित होती है। इसी वजह से उन्हें उन्हें अपने युग का शिशु कहा जाता है। मैकियावेली का युग पुनर्जागरण का युग था। उनसे पहले हम देखें तो जब प्लेटो अरस्तु से लेकर के आप जो है थॉमस एक्विनास तक हम देखें तो कभी जो है नैतिकता पे बात हुई, तो कभी जो है धर्म पर बात हुई। तो ये एक पुनर्जागरण का युग मैकियावेली के युग को माना जाता है और इसी कारण इसे पुनर्जागरण का प्रतिनिधि भी कहा जाता है। मैकियावेली ही अपने युग का एक ऐसा दार्शनिक व पर्यवेक्षक है। पर्यवेक्षक प्रणाली भी उनके द्वारा अपनाई गई। अपने युग का ऐसा दार्शनिक और पर्यवेक्षक है जिसने समकालीन परिस्थितियों को सही और यथार्थ रूप से देखा। वह अपनी रचनाओं में उसका समाधान भी प्रस्तुत वो करता है। तो इनकी जो पद्धति है उसको आगमन पद्धति माना जाता है, पर्यवेक्षणात्मक पद्धति माना जाता है, उनको यथार्थवादी पद्धति उनको माना जाता है। उनके द्वारा जो पद्धतियाँ अपनाई गई, तो इनके बारे में भी प्रश्न अक्सर पूछे जाते हैं। मैकियावेली को इटली का चाणक्य भी कहा जाता है। इनका जन्म इटली के फ्लोरेंस में चौदह सौ उनहत्तर में हुआ था। समुचित शिक्षा प्राप्त करने के बाद 25 वर्ष की आयु में अपने राज्य के गृह एवं विदेश विभाग में साधारण लिपिक के रूप में उन्होंने नौकरी प्रारंभ की, परंतु शीघ्र ही उसने गणराज्य के द्वितीय सचिव का उच्च पद प्राप्त कर लिया और उनकी योग्यता से प्रभावित होकर उन्हें फ्लोरेंस राज्य का राजदूत बनाकर विदेशों में भेजा गया। तो कुल तेईस से ज़्यादा जो देश हैं बाहर के, उनमें उन्होंने राजदूत के रूप में सेवाएँ दी और वहाँ की परिस्थितियों, वहाँ की जो शासन व्यवस्था है, उनको उन्होंने नज़दीक से देखा। कुछ समय बाद जब स्पेन द्वारा आक्रमण किया गया उनके देश पर, तब अन्य अधिकारियों के साथ साथ उन्हें भी शासकीय पद से हटा दिया गया व षड्यंत्र का आरोप लगाकर बंदी बना लिया गया। तो एक वर्ष तक वो जेल में रहे। एक वर्ष बाद रिहा जब हुए तो उन्होंने अपना शेष जीवन जो है वो लेखन में बिताया। तो फिर उनके द्वारा पुस्तकों की रचनाएँ की गई और इसी आधार पर उनको रिहा करवाया गया था कि ये अब जो है सार्वजनिक जीवन में भाग नहीं लेंगे। <clears throat> तो उनकी जो प्रमुख रचनाएँ हैं वो इस प्रकार है, इनके बारे में भी काफ़ी प्रश्न पूछे जाते हैं। प्रिंस, बहुत महत्वपूर्ण पुस्तक। प्रिंस के अंतर्गत उन्होंने शासन व्यवस्था का वर्णन किया है, एक राजा कैसा होना चाहिए। डिस्कोर्सेज, जो गणतंत्रात्मक व्यवस्था की उसके अंदर जो है टीका टिप्पणियाँ, पूरी श्रृंखला चली थी डिस्कोर्सेज की, तो गणतंत्र पर जो अध्ययन है वो इस पुस्तक में है। और युद्ध कला, द आर्ट ऑफ वार, ये इनकी महत्वपूर्ण रचनाएँ जिनके बारे में अक्सर प्रतियोगी परीक्षाओं में या राजनीति विज्ञान के अंतर्गत जो भी परीक्षाएँ आती है उनमें पूछा जाता है। तो मैकियावेली युग का शिशु पुनर्जागरण का प्रतिनिधि। आगे देखते हैं हम नैतिकता और धर्म संबंधी विचार।
राजनीति का नैतिकता और धर्म से पृथक्करण, तो उनके जो विचार हैं नैतिकता व धर्म संबंधी, उसमें उन्होंने राजनीति को धर्म और नैतिकता से पूर्ण रूप से हम कह सकते हैं कि पृथक कर दिया था। राजनीति को धर्म और नीति के प्रभाव से उनका मकसद था सर्वथा मुक्त और स्वतंत्र करना। मैकियावेली की यही विशेषता उन्हें प्राचीन और जो मध्यकालीन विचारक है उनसे अलग करती है। सोफिस्ट वर्ग के विचारकों के अतिरिक्त सभी यूनानी विचारक सुकरात, प्लेटो और जो अरस्तु थे, उन्होंने नैतिक जीवन को बहुत महत्व दिया और चर्च के विचारकों का तो संपूर्ण राजनीतिक चिंतन ही, जैसे मैंने कहा थॉमस एक्विनास, तो उनका भी पूरा जो है चर्च के जो विचारक थे वो चर्च की सत्ता स्थापित करने थे चाहते थे। चर्च के विचारकों का तो संपूर्ण राजनीतिक चिंतन ही धर्म से अनुप्राणित था, किंतु मैकियावेली पहला ऐसा विचारक था जिसने राजनीति को नैतिकता से जानबूझकर तथा औपचारिक रूप से अलग कर दिया था। तो ये प्रथम बार ऐसा हुआ कि किसी विचारक ने राजनीति को नैतिकता से बिल्कुल ही अलग कर दिया। मैकियावेली इस बात से इनकार करता है कि भावी जीवन में आनंद प्राप्त करने के लिए मनुष्य को ईश्वरीय कानून के निर्देश की आवश्यकता है। तो भावी जीवन की जो बात है उनकी उनको कोई मतलब नहीं था। मैकियावेली की धारणा है कि मनुष्य का केवल एक ही लक्ष्य हो सकता है और वह है इस जीवन में सुख की प्राप्ति। तो आगे क्या होना है या जो है भावी जीवन में ये होगा, अभी हम जो है परोपकार करें, उन सब बातों से वो अलग मानते हैं स्वयं को और कहते हैं कि एक ही लक्ष्य होना चाहिए और वह है इस जीवन में सुख की प्राप्ति। इस प्रकार मैकियावेली मानव जीवन के अंतिम लक्ष्य के बारे में संत थॉमस एक्विनास और ईसाई धर्म के अन्य विचारक जो है उनकी धारणाओं का खंडन करता है। मैकियावेली के अनुसार राज्य के द्वारा अपने को एकीकृत करने और शक्तिशाली बनाने के लिए आवश्यकता अनुसार सभी प्रकार के साधन अपनाए जा सकते हैं। वह कहता है कि राजा को राज्य की सुरक्षा की चिंता करनी चाहिए। साधन तो सदैव आदरणीय ही समझे जाएँगे। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न आ रहा है यहाँ पे। तो साधन तो सदैव ही आदरणीय समझे जाएँगे और उनकी सामान्य रूप से प्रशंसा ही की जाएगी। तो जो महात्मा गांधी जी की या उनसे पूर्व की जो अवधारणा हम देखते हैं, साध्य व साधन दोनों की पवित्रता की बात जो कही जाती है, राजनीति के अंदर, उसको यहाँ पे नकारते हुए वो कहते हैं कि साधन तो सदैव आदरणीय ही माने जाएँगे, समझे जाएँगे और राजा को राज्य की सुरक्षा की चिंता करनी चाहिए और सामान्य रूप से साधनों की तो प्रशंसा ही की जाएगी। तो मैकियावेली की धारणा है कि राज्य की सुरक्षा और कल्याण के मार्ग में नैतिक विचारों को बाधित नहीं होने दिया जाना चाहिए और नैतिकता के चक्कर में न पड़कर आवश्यकता अनुसार सभी प्रकार के साधन अपना लिए जाने चाहिए। तो साम दाम दंड भेद जो चाणक्य कहता है, उसी प्रकार ये भी कहते हैं कि साध्य जो है वो पवित्र या वो हमारा क्या है, राज्य को सुरक्षा देना, राज्य को सुरक्षित रखना, राज्य को मजबूत बनाना। तो साधन उसके लिए कौन से काम में लिए जा रहे हैं, उनका कोई महत्व, उनकी पवित्रता की कोई आवश्यकता नहीं है। तो साधन तो सदैव ही आदरणीय समझे जाएँगे। हमें जो है राज्य की सुरक्षा की चिंता करनी चाहिए, नैतिकता के चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए। ये तो है नैतिकता को कैसे वो नकारता है। तो साध्य ही साधनों का औचित्य है। उपयुक्त जो ये दृष्टिकोण है, साध्य ही साधनों का औचित्य है। इस दृष्टिकोण के आधार पर मैकियावेली लिखता है कि राजा को ऊपर से दयालु, विश्वासी, धार्मिक और सच्चा होने का ढोंग करते हुए आवश्यकता पड़ने पर निर्दयी, विश्वासघाती और अधार्मिक बनने को तत्पर रहना चाहिए। तो कैसे उनकी सोच देखिए आप यहाँ पे पूरी तरीके से नैतिकता को और धर्म को वो बिल्कुल ही अलग कर देते हैं। तो ढोंग करना है, उनको दिखावा करना है कैसा कि मैं दयालु हूँ, मैं विश्वास करने वाला हूँ, मैं धार्मिक हूँ और सच्चा हूँ, और आवश्यकता पड़ने पर वो निर्दयी बन जाता है, विश्वासघाती बन जाता है, अधार्मिक बन जाता है। तो ये ऐसी विचारधारा है मैकियावेली की। और उसका विचार है कि छल कपट को जानने के लिए राजा को क्या सलाह देता है, देखो कि छल कपट को जानने के लिए उसमें लोमड़ी और भेड़िए को डराने के लिए शेर होना चाहिए। तो शेर और लोमड़ी दोनों के लक्षण होने की बात वो कहते हैं कि छल कपट को जानने के लिए लोमड़ी और भेड़िए को डराने के लिए शेर के जैसा होना चाहिए। तो राजा को एक साथ ही लोमड़ी और शेर दोनों की सलाह वो देता है। इस प्रकार मैकियावेली और राजनीतिक लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए सभी साधनों को अपनाना उचित ठहराता है और अपने नरेश को आवश्यकता अनुसार नैतिक अनैतिक सभी साधन अपनाने का परामर्श देता है। तो ये थे साध्य ही साधनों का औचित्य है। आगे देखिए, मैकियावेली के अनुसार राजनीति का नीति से जो संबंध विच्छेद किया गया है, उसके प्रमुख रूप से निम्नलिखित चार कारण दिए जा सकते हैं। प्रथम देखें तो यूनानी दार्शनिकों की भांति, जो यूनानी दार्शनिक थे उनकी ही भांति वह राज्य को सर्वश्रेष्ठ और सर्वोच्च संगठन मानता है और उसका विचार है कि राज्य के हित व्यक्तिगत हितों से उच्च और महत्वपूर्ण होते हैं। तो यहाँ तक तो वो यूनानी दार्शनिकों के साथ है। इसी आधार पर आगे देखो, अपना जो है, अपना जो सोच है उसको यहाँ पे फिट कर रहा है वो। इसी आधार पर वह कहता है कि जब राज्य की सुरक्षा संकट में हो तो इस बात का कोई विचार नहीं होना चाहिए, करना चाहिए कि क्या न्यायपूर्ण है और क्या अन्यायपूर्ण, क्या दयालुतापूर्ण है और क्या निर्दयतापूर्ण, क्या गौरवपूर्ण है और क्या निर्लजतापूर्ण। तो यहाँ पे न्याय को, दयालुता को या गौरवता को वहाँ पे पूरी तरीके से वो नकारते हुए राज्य की सुरक्षा को वो सर्वोपरि मानता है। दूसरा जो कारण उन्होंने बताया है उसका यथार्थवादी दृष्टिकोण है, जो उनकी सोच थी यथार्थवादी, वास्तविकता पर विश्वास रखने वाली। शासन कार्य से प्रत्यक्ष रूप से संबंधित होने के कारण उसने स्वयं ये देखा था कि शासकगण आंतरिक प्रशासन और वैदेशिक संबंधों के संचालन में सदैव ही नैतिक अनैतिक सभी साधनों को अपनाते रहे हैं। वो चूंकि राजदूत रहे और दुनिया भर में उन्होंने जो है वास्तविक तौर पे नज़दीक से इस बात को महसूस किया, तो नैतिक और अनैतिक दोनों ही साधनों को अपनाते रहे हैं विभिन्न राजा। अतः उसने राजनीति में नैतिकता का उपदेश देना व्यर्थ समझा। तो यथार्थवादी दृष्टिकोण की वजह से उन्होंने धर्म और जो नीति है उसको राजनीति से अलग करने की कोशिश की। तीसरा कारण हम देखें तो वो है उसकी मानव प्रकृति के संबंध में जो धारणा है, विशिष्ट धारणा, वह मनुष्य को घोर स्वार्थी मानता है। तो मनुष्य के बारे में उनकी सोच देखिए, घोर स्वार्थी। उसके दृष्टिकोण के कारण धार्मिक और नैतिक प्रभाव पूर्णतया मुक्त राजनीति का जन्म हुआ। तो धार्मिक और नैतिक प्रभाव से मुक्त राजनीति का जन्म हुआ, क्योंकि उनकी सोच ये थी कि मनुष्य घोर स्वार्थी है, तो वहाँ धर्म और नैतिकता को लागू करने का कोई अर्थ उन्हें नजर नहीं आया। चौथा कारण देखें तो शक्ति को और वीर पुरुषों को अत्यधिक महत्व, शक्ति को महत्व दिया उन्होंने।
मैकियावेली शक्तिशाली व्यक्ति को वंदनीय मानता है, समझता है, उसकी वंदना करनी चाहिए और शक्ति प्राप्त करने के लिए प्रत्येक उपाय का प्रयोग करना उन्होंने उचित बताया। उनके दृष्टिकोण के कारण धार्मिक और नैतिक प्रभाव से पूर्णतः मुक्त राजनीति का जन्म हुआ। उनकी दृष्टि में राज्य में धर्म के महत्व इसलिए है कि धर्म धर्म का महत्व उन्होंने बताया है, देखो पूरी तरह नहीं नकार रहे हैं, किस लिए बताया वहां भी आपको स्वार्थ दिखेगा कि धर्म सभ्य जीवन का आधार है। व्यक्ति अनेक बार राज्य के कानूनों की अवज्ञा कर देते हैं, किंतु धार्मिक नियमों को ईश्वरीय आदेश मानकर उनका पालन करते हैं। तो ईश्वरीय आदेश मानकर वो पालन करते हैं धार्मिक नियमों का नागरिक। तो मैकियावेली क्या सुझाव देता है देखो राजा को, कि राजा को धर्म को धारण करने का प्रपंच अवश्य रचना चाहिए। प्रपंच रचे, ढोंग करें कि मैं भी धार्मिक हूं। धार्मिक संस्थाओं का पालन उन्होंने कहा है गणतंत्र की महत्ता के कारण भी है। जो डिस्कोर्सेज के अंदर उनकी पुस्तक है उसमें गणतंत्र के बारे में उन्होंने अध्ययन बताया है। और इन संस्थाओं की अवहेलना राज्य के विनाश को जन्म देती है। तो यहाँ पे थोड़े बहुत वो धर्म को वापस जो है पुनः पटरी पर लाने का प्रयास कर रहा है। वो इसलिए क्योंकि उसको पता है कि धर्म का अगर घुट्टी लोगों को पिला दी जाए तो वो सारे जो है कानून उनको मान लेंगे। नैतिक तथा धार्मिक भावनाओं का आदर मैकियावेली वहीं तक करता है जहां तक वे राज्य की शक्ति और हित के महत्वपूर्ण साधन हो, तो वहां तक वो धर्म को, नैतिकता को सही मानता है। जहां तक राज्य की शक्ति या राज्य का हित उसमें सद रहा हो, राज्य मजबूत हो रहा हो, वहीं तक वो मानते हैं। अब बात करें इसकी आलोचनाओं की, तो विभिन्न प्रकार से इनकी आलोचना की जा सकती है। नैतिकता को उन्होंने नकार दिया है, धर्म को उन्होंने पूरी तरीके से अलग कर दिया है। तो धर्म और नैतिकता के बिना राजनीति को हम बिल्कुल ही, जिस प्रकार गांधी जी ने कहा है कि धर्म और नैतिकता के बिना राजनीति, हाँ एक प्रकार से हम कहें कि मनुष्य एक ऐसा मनुष्य है जिसकी श्वसन उस वो सांस नहीं ले रहा है, केवल शरीर वहाँ पे है मौजूद। तो उसी प्रकार, और दूसरी बात, उन्होंने जो मनुष्य के बारे में जो घोर स्वार्थी विचारधारा रखी है वो हमें एक पक्षीय नज़र आती है। तो देखिए, मैकियावेली ने अपने राजनीतिक दर्शन में धर्म और नीति की घोर उपेक्षा की है। इटली की तत्कालीन परिस्थितियों में उसकी दृष्टि इतनी सीमित और अमर्यादित हो चुकी थी कि वह मानव समाज में इनका सही महत्व आंकने में सर्वथा असमर्थ था। तो इतना वो सीमित हो गया था एक जगह कि मानव समाज में बाहर निकल के ये देखता कि दुनिया में अच्छे लोग भी हैं, जो गुणी लोग भी हैं, केवल बुराई नहीं है, अच्छाई भी विद्यमान है। तो वो वहाँ पे दूसरी बात, मैकियावेली का सिद्धांत न तो नैतिकतावादी है और न ही अनैतिकतावादी है। राजनीति तो उससे पूर्व ही भ्रष्ट हो चुकी थी, तो मैकियावेली से पूर्व ही भ्रष्ट हो चुकी थी। मैकियावेली नैतिकता और अनैतिकता के प्रश्न से परे हैं। मैकियावेली द्वारा साध्य प्राप्ति के लिए सभी साधनों के प्रयोग की बात करना सही नहीं है। चाणक्य भी साम, दाम, दंड व भेद की बात करता है, लेकिन धर्म व नैतिकता की इतनी उपेक्षा नहीं करता जितनी मैकियावेली ने की है। तो यहाँ पे पूरी तरीके से मैकियावेली ने इनको जो है अलग कर दिया था। डनिंग जो है वो कहते हैं कि मैकियावेली राजनीति में अनैतिक नहीं है, वरन वह धर्म और नैतिकता से उदासीन है। उनके प्रति उसका रवैया जो है वो उदासीन रवैया है, बल्कि वो अनैतिक नहीं है। फ्रेडरिक पोलक ने उसके विचारों को वैज्ञानिक तटस्थता की संज्ञा दी है। जिस प्रकार वैज्ञानिक तटस्थ रह करके अपना जो शोध कार्य करता है, वैसे ही वो धर्म और नैतिकता से तटस्थ है। राजनीति और धर्म के संबंध में मैकियावेली की धारणा को हम यथार्थवादी भी मान सकते हैं। तो ये उनकी सोच हमें नजर आती है। तो ये था मैकियावेली, मैकियावेली के धर्म और नैतिकता संबंधी विचार। मैकियावेली क्या कहते हैं धर्म और नैतिकता के बारे में और क्यों उन्हें युग का शिशु कहा जाता है। तो राजनीति का धर्म और नैतिकता से पृथक्करण मैकियावेली। धन्यवाद।